नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? क्या बोलिए लाइफ? लाइफ को बोलो थोड़ी देर शांत रहे, क्योंकि हमें अब पढ़ना है एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Divisibility Test of 9। दोस्तों पिछले लेक्चर में हमने सीखा था Divisibility Test of 8। आज के लेक्चर में हम सीखेंगे Divisibility Test of 9 जो सिमिलर है Divisibility Test of 3 से। हम सबसे पहले देखते हैं डिविजिबिलिटी टेस्ट क्या है, उसके बाद एक दो एग्जांपल्स लेते हैं और फिर अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है। चलो तो दोस्तों ये है हमारी Divisibility Test of 9। वो क्या बोलती है? Sum of digits of a number. ये इस टेस्ट का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। टेस्ट क्या कह रही है? Sum of digits of a number. Number होता है, नंबर में डिजिट्स होते हैं, उनका सम करना है हमें, उनकी एडिशन करनी है, ठीक है, उनका टोटल करना है। वो अगर if sum of digits of a number is divisible by 9 then the number is divisible by 9। मतलब हमारे पास जो भी नंबर है उसके अंदर जो डिजिट्स है उनका अगर हम सम करें, टोटल करें, एडिशन करें और वो सम अगर 9 से डिविजिबल है तो पूरा नंबर 9 से डिविजिबल है। चलो अब देखते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक नंबर है एक्स वाई जेड। तो एक्स वाई जेड के डिजिट्स क्या है? एक्स है, वाई है और जेड है, ठीक है। उनका सम क्या आएगा? X plus Y plus Z. अगर x plus Y plus Z 9 से डिविजिबल है तो पूरा एक्स वाई जेड 9 से डिविजिबल है, ठीक है। अब कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं जिनके सहारे हम ये समझ लेंगे। पहला एग्जाम्पल मान लीजिए 729, दूसरा एग्जाम्पल मान लीजिए five hundred sorry five thousand seven hundred twenty nine, ठीक है। ये हमारे पास दो एग्जाम्पल है। अब क्या करते हैं, इनका पहले सम देखते हैं उनके डिजिट डिजिट्स का। सात है, सात और दो नौ, नौ और नौ अट्ठारह, इनके डिजिट्स का सम है। इसके डिजिट्स का सम पाँच और सात बारह और दो चौदह और नौ तेईस। अब अकॉर्डिंग टू अपनी Divisibility Test of 9, अठारह नौ से डिविजिबल है, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, राइट। मतलब ये नंबर पूरा नंबर 9 से डिविजिबल होना चाहिए, ये हमारी टेस्ट बता रही है। सिमिलरली 23 9 के टेबल में नहीं आता, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, एटीन और ट्वेंटी सेवन के बीच में आता है 23 जो 9 के टेबल में नहीं है। मतलब बेसिकली 23 9 से डिविजिबल नहीं है, तो 5729 भी 9 से डिविजिबल नहीं होना चाहिए, ये हमें हमारी टेस्ट बता रही है। अब क्या करते हैं दोस्तों, इन्हें एक्चुअल डिवाइड करते हैं और देखते हैं कि क्या टेस्ट सही बोल रही है। 729 डिवाइड बाय 9, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, बचा नौ, नाइन वन ज़ा नाइन, तो 81 हो गया हमारा क्वोशंट और रिमाइंडर मतलब बाकी बचा 0। इसका मतलब हमारी टेस्ट ने जो बताया था कि 729 9 से डिविजिबल है, वो सच निकला, ठीक है। अब यहाँ पे करके देखते हैं डिवीजन, 5729 डिवाइड बाय 9, 9 वन ज़ा नाइन, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, बचे तीन, हो गए थर्टी टू, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, बचे फाइव, हो गया फिफ्टी नाइन, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, बचे फाइव। मतलब ये हमारा आता है इंटीजर कोशंट और ये हमारा आता है रिमाइंडर। यहाँ पे रिमाइंडर जीरो नहीं है, इसका मतलब 5729 ये 9 से डिविजिबल नहीं है, जो हमें पहले ही बताया था हमारी टेस्ट ने। इसका मतलब हमारी जो टेस्ट है वो सही काम कर रही है। मैंने रैंडम दो नंबर उठाए थे, आप कोई भी नंबर उठा के देख सकते हो। यही है बहुत छोटी सिंपल, जैसे मैंने तीन की Divisibility Test को कहा था बहुत छोटी सी है, नन्ही सी है, ठीक उसी तरीके से नौ की Divisibility Test भी बहुत छोटी सी है, नन्ही सी है, बहुत सिंपल है। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ आया होगा। अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम है तो वीडियो को दोबारा देखो, अगर दोबारा देख के भी समझ नहीं आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में लिख दो आपको क्या समझ नहीं आ रहा है। आपका कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिख दो, मैं जल्दी से जल्दी आपको रिप्लाई कर दूंगा। अगर कुछ और आपको पूछना है, थोड़ा जल्दी में पूछना है, क्योंकि यूट्यूब का कमेंट सेक्शन में एक दो बार खोलता हूँ हफ्ते में। अगर आपको जल्दी से कुछ पूछना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स दे रखे हैं, वहाँ पे आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो। हम मिलते हैं अगले एपिसोड में Divisibility Test of 10 सीखने के लिए। तब तक आप हंसते रहो, खेलते रहो और हमेशा की तरह सीखते रहो।